अरे बेटा कोवे क्या पवे क्या बात होगे बेटा अरे सर कल मैंने भावोग होके अपने घरवालों के लिए दुआ मांग ली अरे एसी क्या दुआ मांग ली तुने यही सर के ओपर वाला उनकी सारी परेशानियों को खतम कर दे अरे तो यह तो अच्छी बात है इतना परेशान के हो रहा है अरे सर मैं परेशान ही हो हूँ कहीं मैं ही ने टपकी जाओं कोई नहीं हजेगा पहुए बेटा तेरी हाइड तो इतनी सी है तो तु बढ़ा होगे अरे और कितना बढ़ा करा होगे ऐसी नटुआ रहे गए मतलब मेरा कहना का जिंदगी में क्या करना अरे सर सुनतो लो मैंने एक ऐसा यंत्र बनाया है जिससे दिवार के आरपार देख सकते हैं तूने यंत्र बना लिया कौन सा यंत्र बनाया होई अरे सर एक मामूल इसी दर्खास्त है दर्खास्त है के दर्खास्त है ये गाना मत गाओ सवाल सुनो इसका नीचे जिम में जाके जाडू भी माननी है मुझे अपि आपनी पडोसन की बेटी से शादी करवा दो शादी करवा दो अब काम क्या कर रहे है तू सर चांदी काटता हूँ इतना तफड़ा बिजनिस जी एस्टी के फुल फॉर्म सनो बेटा अरे शादी ना करवानी तो वैसी मना कर दो सर ये फाल तू के अंडिसन्ट सवाल मत पूछो अरे पवे मेटा किलास खतम होने के बाद क्या गाम करता है सर चोरी अरे वाँ पवे वाँ सीधा नर्क जाने का इरादा है मतलो अरे सर आपना जा रहा कोई भी नर्क अच्छा तुझे कैसे बता बही नकर मेरे दादर जी आयते सबने में कहने लगे जितने पाप करने कर लो नर्क फूल बड़ी पड़ी है हम खुद दीवादा करें तो आप मुझे A, B, C, D सुनो सर A, B, C, D और सुनो और सर बढ़िये सर आप बताओ नर्क欸ड़ मांजो बांजो बांजो अब बच्चो शेर कौई को है पॉए एक बात बता अगर पाप का घड़ा भर जाए तो हमें क्या करना चाहिए बहुत सिंपल सर बहुत सिंपल जल्दी बदा चेप मतो मेरे से सर घड़ा हटादो और ड्राम रख दो अरे पॉए कैसे उदास बेटा है अरे सर जिंदीगी में पहली बार किसी लड़की की फ्रेंड रिक्वेस्ट आई थी अरे तो इसमें रोने वाली बात कहां से आगी पॉए एक्साइट मेंट में कैंसिल का बटन डब गया सर